ओम शांति। आज 29 मई 2022 है और आज प्यारे बाबा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। आज की रिवाइज मुरली की डेट है 25 फरवरी 1991 और मुरली की हेडलाइन है, सोच और कर्म में समानता लाना ही परमात्म प्यार निभाना है।
बाबा हमारी सोच को ही तो बदलते हैं ना। तो जैसे बाबा की सोच है वैसी हमारी सोच हो और ऐसी सोच हम कर्म में लाएं, तभी शिव बाबा से प्यार है, प्यार है तो उसका इजहार क्या है, कैसे समझे? तो बाबा ने आज यही कहा है।
आज बाप दादा अपने सर्व स्वराज अधिकारी बच्चों को देख हर्षित हो रहे हैं, क्योंकि स्वराज अधिकारी वही अनेक जन्म विश्व राज अधिकारी बनते हैं। जो आज डबल विदेशी बच्चों से बाप दादा स्वराज, तो आज डबल विदेशी बच्चों से बाप दादा स्वराज का समाचार पूछ रहे हैं। हर एक राज्य अधिकारी का राज्य अच्छी तरह से चल रहा है। आपके राज्य चलाने वाले साथी, सहयोगी साथी सदा समय पर यथार्थ रीति से सहयोग दे रहे हैं या बीच-बीच में कभी धोखा भी देते हैं। जितने भी सहयोगी कर्मचारी, कर्मेंद्रियां चाहे स्थूल चाहे सूक्ष्म है, सभी आपके ऑर्डर में हैं। जिसको जिस समय जो ऑर्डर करो उसी समय उसी विधि से आपके मददगार बनते हैं। रोज अपना दरबार लगाते हो।
बाबा ने कई क्वेश्चंस इकट्ठे इकट्ठे पूछे हैं। तो बाबा कहते हैं आपकी कर्मेंद्रियां, आप वो स्वराज अधिकारी। स्वराज अर्थात क्या? अपने ऊपर राज करना। तो अपने ऊपर राज जो है वो आपकी कर्मेंद्रियां, मन वचन कर्म, ये सब आपका कहना मानती हैं।
क्या हालचाल है? अच्छा है, वह बहुत अच्छा है या बहुत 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 अच्छा है?
हम्म।
इस पुरानी दुनिया की राज्यसभा का हालचाल तो अच्छी तरह से जानते हो, न लॉ है न ऑर्डर है। लेकिन आपकी राज्य दरबार दरबार लॉफुल भी है और सदा हाँ जी जी हाजिर इस ऑर्डर में चलती है।
जितना राज्य अधिकारी शक्तिशाली है उतना राज्य सहयोगी कर्मचारी भी स्वतः ही सदा इशारे से चलते। राज्य अधिकारी के ऑर्डर ने ऑर्डर दिया कि ये नहीं सुनना है और ये नहीं करना है, नहीं बोलना है, तो सेकंड में इशारे प्रमाण कार्य करें।
बाबा ने बताया कि अगर आ, राजा स्ट्रांग है तो उसके इशारों से काम चलता है। राजा अगर स्ट्रांग नहीं है तो कहना कौन मानेगा? लॉ एंड ऑर्डर इम्पोज करने की जरूरत नहीं होती, अपने आप चालू हो जाता है।
करने के बाद सोच तो उसको समझदार साथी कहेंगे। मन को ऑर्डर दिया कि व्यर्थ नहीं सोचो, सेकंड में फुल स्टॉप, दो सेकंड भी नहीं लगने चाहिए। इसको कहा जाता है युक्ति युक्त राज्य दरबार। ऐसा राज्य अधिकारी बने हो, रोज राज्य दरबार लगाते हो या जब याद आता है तब ऑर्डर देते हो।
हम्म।
रोज दिन समाप्त होते अपने सहयोगी कर्मचारियों को चेक करो।
बाबा रथ बनने से पहले भी अपनी कर्मेंद्रियों की राज दरबार लगाते थे और बाबा जब अव्यक्त हो गए तो अपने अनुभव के आधार से बता रहे हैं कि रोज़ अपनी कर्मचारियों की राज दरबार तो लगाओ। और आप आगे चल कर के देखेंगे, राज दरबार शाम को बैठ के हम लगाएं, रात को बैठ के लगाएं, बाबा ने हमको इतना श्रूड बुद्धि कहें, क्विक बुद्धि कहें, बना दिया कि जिस समय को जो बात हो रही होती है उस समय हम तुरंत उसको देख लेते हैं, तुरंत हमको स्ट्राइक कर जाता है, ठीक है नहीं है, मेरा मन ठीक है नहीं है, मेरी बुद्धि ठीक है नहीं है, मेरी वाचा ठीक है या नहीं, उसी समय स्ट्राइक होता है। वो अभ्यास।
बाबा ने हम बच्चों को कहा कि अगर कभी कभी कोई भी कर्मेंद्रिय से, कर्मेंद्रियों से व कर्मचारी से बार बार गलती होती रहती है तो गलत कार्य करते करते संस्कार पक्के हो जाते हैं। फिर चेंज करने में समय और मेहनत भी लगती है। उसी समय चेक किया और चेंज करने की शक्ति दी तो सदा के लिए ठीक हो जाएंगे। सिर्फ बार बार चेक करते रहो कि ये रॉन्ग है, ये ठीक नहीं है, उसको चेंज करने की युक्ति व नॉलेज की शक्ति नहीं दी तो सिर्फ बार बार चेक करने से भी परिवर्तन नहीं होता। इसलिए पहले सदा कर्मेंद्रियों को नॉलेज की शक्ति से चेंज करो। सिर्फ ये नहीं सोचो कि ये रॉन्ग है, लेकिन राइट क्या है, राइट पर चलने की विधि स्पष्ट हो।
ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है।
सब ये रॉन्ग है, तो रॉन्ग तो सब जानते हैं रॉन्ग है, तो राइट क्या है और राइट पर चलने की विधि क्या है, बाबा कहते हैं वो इम्पोर्टेंट है। आप दूसरों को कह दें ये गलत है, अच्छा गलत है, करना क्या है वो तो बताओ, कैसे करना वो तो बताओ।
जो आत्मा स्वराज चलाने में सफल रहती है तो सफल राज अधिकारी की निशानी है वो सदा अपने पुरुषार्थ से और साथ-साथ जो भी संपर्क में आने वाली आत्माएं हैं वो भी सदा उस सफल आत्मा से संतुष्ट होंगी और सदा दिल से उस आत्मा के प्रति शुक्रिया निकलता रहेगा। सर्व के दिल से सदा दिल के साज से वाहवाह के गीत बजते रहेंगे। उनके कानों में सर्व द्वारा ये वाहवाह का शुक्रिया का संगीत सुनाई देगा। ये गीत ऑटोमेटिक है, इसके लिए टेप रिकॉर्डर बजाना नहीं पड़ता, इसके लिए कोई साधनों की आवश्यकता नहीं, ये अनहद गीत है। तो ऐसे सफल राजाधिकारी बने हो, क्योंकि अभी के सफल राजाधिकारी भविष्य में सफलता का फल विश्व का राज प्राप्त करेंगे। फिर बाबा ने कहा, बाबा ने कहा कि सौ प्रतिशत सफल नहीं है तो ऐसे राजाधिकारी आत्मा को विश्व का राज्य का तख्त ताज प्राप्त नहीं होता, लेकिन रॉयल फैमिली में आ जाता है।
हम्म। फर्स्ट नहीं मिलेगा ना, फर्स्ट से आउट हो गए तो रॉयल फैमिली में आएंगे।
एक है तख्त नशीन, दूसरे हैं तख्त नशीन रॉयल फैमिली।
हम्म।
तख्त नशीन अर्थात वर्तमान समय भी सदा डबल तख्त नशीन रहे। डबल तख्त कौन सा है फिर बाबा ने बताया,
एक बाप का दिल तख्त है ना,
और एक अकाल तख्त और दूसरा बाप का दिल तख्त। तो जो सभी अभी सदा डबल तख्त नशीन है, कभी कभी वाला नहीं, ऐसे सदा दिल तख्त नशीन विश्व का भी तख्त नशीन होता है। तो चेक करो, सारे दिन में डबल तख्त नशीन रहे। अगर तख्त नशीन नहीं तो आपके सहयोगी कर्मचारी कर्मेंद्रियां भी आपके ऑर्डर पर नहीं चल सकती। राजा का ऑर्डर माना जाता है, राज्य तख्त पर नहीं हो और वो ऑर्डर करे तो माना नहीं जाता। आजकल तो तख्त के बजाय कुर्सी हो गई है, तख्त तो ख़त्म हो गया है। योग्य नहीं है तो तख्त गायब हो गया है। कुर्सी पर हैं तो सब मानेंगे, अगर कुर्सी पर भी नहीं तो तो सब नहीं मानेंगे। लेकिन आप तो कुर्सी वाले नेता नहीं हो, स्वराज अधिकारी राज्य हो।
फिर बाबा ने कहा, राजयोगी अर्थात राजा, देखे, देखो कितने पदम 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 भाग्यवान हो। दुनिया उसमें भी विशेष विदेश हलचल में है, वो वॉर और हार की दुविधा में है। कोई हार रहा है, कोई वार कर रहा है, वार और हार, और कोई हालचाल सुन करके उसी हलचल में है। अभी भी ये समय चल रहा है।
हम्म।
तो वो हार और वार की हलचल में, और आप सदा आप हो बाप दादा के प्यार में।
हम्म, कितना फर्क है वो हार और वार की हलचल में और हम बाप दादा के प्यार में।
परमात्म प्यार दूर दूर से खींच कर लाया है। कैसी भी परिस्थितियां हो, लेकिन परमात्म प्यार के आगे परिस्थितियां रोक नहीं सकती। परमात्म प्यार बुद्धिवान की बुद्धि बन परिस्थिति को श्रेष्ठ स्थिति में बदल लेता है। डबल विदेशियों में भी देखो, पहले पोलैंड वाले कितने प्रयत्न करते थे, असंभव लगता था, और अभी क्या लगता है।
ये जो पोलैंड है 1985 में मेरा अपना अनुभव है, हम लोग, मैं ट्रैवल कर रही थी 85 में जब चेरनोबिल एक्सीडेंट हुआ, तो उस समय पोलैंड की क्लास में 25-30 विद्यार्थी होते थे। अच्छी सेवा चल रही थी, परंतु जो पब्लिक प्रोग्राम था, पब्लिक प्रोग्राम में वो अलाउ नहीं करते थे कि आप परमात्मा शब्द का उपयोग करें, गॉड शब्द का उपयोग करें। पब्लिक प्रोग्राम रखा उन्होंने, लेकिन साथ में ये बोला कि बहन जी आपने गॉड नहीं बोलना, गॉड शब्द नहीं कहना है। तो हमारा गॉड के बिना तो काम नहीं चलता ना, हमारे तो हर बात में गॉड आएगा। तो क्या हुआ कि पब्लिक प्रोग्राम हुआ, हमने गॉड ना बोल करके सुप्रीम कॉन्शियसनेस, हाईएस्ट बीइंग ऐसे करके बोला। उन लोगों को रजिस्टर तो हुआ होगा। तो बाद में लोग आए, आंखों में आंसू, जिनकुया जिनकुया बोलते हुए, thank you thank you thank you. तो आत्मा का संबंध बाबा के साथ है तो उसको टच तो होता है ना।
फिर बाबा ने हम बच्चों को बतलाया, बाबा ने कहा कि बाप दादा सदैव डबल विदेशी बच्चों को देखकर खुश होते हैं क्योंकि हिम्मत से बाप की मदद के पात्र बन अनेक प्रकार की माया के बॉन्डेज और अनेक प्रकार की रीति रिवाज और रस्म की बाउंड्रीज़ को पार करके पहुंच गए। ये हिम्मत भी कम नहीं है, हिम्मत सभी ने अच्छी रखी है, चाहे नए हैं चाहे पुराने हैं, दोनों बैठे हैं। बहुत पुराने से भी पुराने हैं और इस कल्प के नए भी हैं। बाबा ने कहा इस हिम्मत में सभी नंबर वन हो, फिर नंबर किस बात में है? डबल विदेशी विशेष पुरुषार्थ करते हैं और रू रेहान भी कहते हैं, रू रेहान में कहते हैं 108 की माला में ज़रूर आएंगे। कोई क्वेश्चन करते हैं कि आ सकते हैं? आने अवश्य हैं। डबल विदेशियों के लिए भी माला में सीट रिजर्व्ड है, लेकिन कौन और कितने वो आगे चल सुनाएंगे। फिर बाबा ने कहा कि जो नंबर वार होगा और नंबर आठ हो, नंबर वन होगा और नंबर आठ होगा, दोनों में अंतर तो होगा। इतना अंतर क्यों पड़ता है? सोलह हजार की तो बात छोड़ो, एक सौ आठ में भी देखो कहाँ एक, कहाँ सोलह, कहाँ एक सौ आठ, तो क्या अंतर हुआ? हिम्मत में सब पास हो, लेकिन हिम्मत के रिटर्न में जो बाप और ब्राह्मण परिवार द्वारा मदद मिलती है, उस मदद को प्राप्त कर कार्य में लगाना और समय पर मदद को यूज़ करना, जिस समय जो मदद अर्थात शक्ति चाहिए उसी शक्ति द्वारा समय पर काम लेना, ये निर्णय शक्ति और कार्य में लगाने की कार्य में लगाने की कार्य शक्ति, इसमें अंतर हो जाता है। सर्वशक्तिवान बाप द्वारा सर्वशक्तियों का वर्षा सभी को मिलता है। कोई को आठ शक्ति, कोई को छह शक्ति नहीं मिलती। फिर बाबा ने कहा कि पॉइंट्स सबके पास है, एक टॉपिक पर वर्कशॉप करते हो तो कितनी पॉइंट्स निकालते हो, तो एक पॉइंट बुद्धि में रखो, ये है विधि। दूसरा पॉइंट, वन पॉइंट को कार्य में लगाना, पॉइंट रूप भी हो और पॉइंट्स भी हैं, दोनों का बैलेंस हो। फिर बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया है, संपूर्णता की स्थिति द्वारा प्रकृति को ऑर्डर करने वाले विश्व परिवर्तक भव। जब आप विश्व परिवर्तक आत्माएं संगठित रूप में संपन्न संपूर्ण स्थिति से विश्व परिवर्तन का संकल्प करेंगी तो ये प्रकृति संपूर्ण हलचल की डांस शुरू करेगी।
वायु, धरती, समुद्र, जल, इनकी हलचल ही सफाई करेगी। परंतु ये प्रकृति आपका ऑर्डर तब मानेंगी जब पहले आपके स्वयं के सहयोगी कर्मेंद्रियां, मन, बुद्धि, संस्कार आपका ऑर्डर मानेंगे। साथ साथ इतनी पावरफुल तपस्या की ऊंची स्थिति हो जो सबका एक साथ संकल्प हो, परिवर्तन और प्रकृति हाजिर हो जाए।
परिवर्तन पर दृढ़ता होनी चाहिए और जब परिवर्तन पर दृढ़ता होगी तो परिवर्तन शुरू होगा।
स्लोगन है, अपने श्रेष्ठ भाग्य द्वारा सबका भाग्य बनाते सदा भगवान की स्मृति दिलाते रहो। तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का स्पष्टीकरण। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो उसे मैसेज या व्हाट्सएप मैसेज करें double eight two six five double nine three zero nine पर। ओम शांति।